नमस्कार दोस्तों मैं शुशी रिकुमार आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं मेरे चैनल एबेस ओल्वाइक्स दोस्तों जैसे यह जूपिटर मेरे पास आई है इसमें ओर रेस की प्रोल्म थी गाड़ी की रेस रुकती नहीं थी कभी कम हो जाती थी कभी ज्यादा हो ज की थी पैट्रोल टी इसकी खराब थी जिस कारें पैट्रोल हैड में जाता था और गाड़े की रेस और उती थी तो जिस मेकैनिक के पास पैड़े थी उसने इसका सारा काम करके देख लिया था इसके कारबर्ट को चेक कर लिया था इसके हैड के वाल डाल दिये थे और इसकी टूनिंग करके देख लिया थी टेपट उपर सब कुस करके देख लिया था लेकिन इसकी race over हो रही थी, race नहीं रुख रही थी, जिस कार्नेगाड़ी मेरे पास आई है और मैंने इसे अच्छी तरह चेक किया है, तो मेरे सामने प्रोल्म ये आई है कि इस गाड़ीन की पैट्रोल T होती है ये पैट्रोल T है दोस्तों, इस में प्रोल्म थी, पैट्रोल जो आना था, सिर्फ एक ही पाइप से आना था नीचे वाली पाइप से नहीं आ रहा था, इस पाइप से पैट्रोल आ रहा था, जो हैड में जा रहा था जिस कारण गाड़ी की रेस कभी कम हो रही थी कभी जादा हो रही थी गाड़ी की ओवरेस की प्रोल्म बहुत आ रही थी तो पैटोल टी डालने पर इसकी ओवरेस की प्रोल्म बिल्कुल ठीक हो गई है जिससे आप देखो गाड़ी विल्कुल नॉर्मल स्टार्ट खड़ी है जो पैट्रोल टी डालने से प्रोल्म सोल हो जानी थी वो प्रोल्म सोल हो गई है धन्यावाद दोस्तों ये नोलिज आपको कैसी लगी कमेंट में जूर बताएं वीडियो को लाइक दूर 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 द